पाकिस्तान में इमरान खान के प्रधानमंत्री के तौर पर ताजपोशी की तैयारियां जोरों पर हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अपने मुखिया इमरान खान की ताजपोशी को यादगार बनाने के लिए पूर्व भारतीय क्रिकेट खिलाड़ियों को न्योता दिया गया है। भारत से पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी Sunil Gavaskar, Kapil Dev, नवजोत सिंह सिद्धू के साथ बॉलीवुड अभिनेता Amir Khan को न्योता दिया गया है। इससे पहले इस तरह की खबरें आई थी कि इमरान की ताजपोशी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत अन्य विदेशी नेताओं को न्योता दिया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। बता दें कि इमरान खान आगामी 11 अगस्त को शपथ ग्रहण करेंगे। पीटीआई इस समारोह को पाकिस्तान की आज़ादी की सालगिरह 14 अगस्त से पहले कराना चाहती थी। गौरतलब है कि 25 जुलाई को होने वाले आम चुनावों के नतीजों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी दल के तौर पर उभरी थी। हालांकि सरकार बनाने के लिए दो सौ बहत्तर सदस्यों वाली नेशनल असेंबली में एक सौ सैंतीस सदस्यों की जरूरत होगी। वहीं इमरान की पार्टी 116 सीटों पर ही जीत हासिल कर पाई है और वो बहुमत से 21 सीटें दूर है।